Hello students, welcome back to my channel Smart Study. Students, आज हम Directed of Education की तरफ से दी जाने वाली Worksheet No. 30 करेंगे, जो की Class 6 की है और सब्जेक्ट है Mathematics. ये Worksheet 25th January 2021 की है. तो आज़े शुरू करते हैं आज की Worksheet. Worksheet शुरू करने से पहले, प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए. तो आज़े देखते हैं आज की Worksheet Practical Geometry, Perpendicular Lines. Introduction. Two Intersecting Lines with Right Angle are called Perpendicular Lines. Example, like a corner of the book where two lines are at right angle. तो क्या कहा गया है? Intersecting Lines कौन सी होते हैं? ये ऐसी Lines जो आपस में एक दूसरे को कट करें. जैसे कि अगर हम इस तरह से कोई भी Lines बना रहे हैं, तो जो एक दूसरे को कट करते हैं, उन लाइन को हम क्या कहते हैं? Intersecting Lines. तो जब दो Lines आपस में एक दूसरे को कट कर रहे हैं, और उनके बीच में right angle बना रहे है, 90 degree का अंगल बना रहे हैं, तो उन Lines को हम क्या कहते हैं? उन Lines को हम perpendicular lines कहते हैं. एक बार फिर समझे लीजी जब two lines आपस में एक दूसरे को cut करते हैं अगर इस तरह से cut कर रही है देखो ऐसे cut कर रहे है तब नहीं जब दोनों एक दूसरे को इस तरह से cut करें कि दोनों के बीच में क्या हो 90 degree angle बने दोनों के बीच में क्या बने 90 degree का बने तो उस lines को हम क्या कहते है पर्पेंडिकुलर line जैसे कि आपकी book है देखो बुक अगर आप corner देखोगे तो इस तरह से होता है तो इन दोनों के बीच में क्या है 90 degree का angle है तो ये क्या हो जाएंगे पर्पेंडिकुलर हो जाएंगे दूसरे से आईए अब देखते है next क्या दिया गया वरक्षीट में तो ड्राप पर्पेंडिकुलर line with a help of a ruler and set square set square और ruler की सहायता से पर्पेंडिकुलर line को draw करना सीखते हैं तो देखो सबसे पहले क्या करेंगे हम एक line draw करते हैं हमने माना ये line है P इस पर कोई भी एक point ले लीजिए आप हम ले लेते हैं एक point हमने ले लिया P ठीक है अब देखो क्या करना है इस P point पर आपको क्या करना है set square रखना है हमने पिछली वक्षीट में देखा था इसे ruler कहते है और इसे set square कहते है तो इस P point पर हम क्या रखते है set square रखते हैं यहाँ पे इस set square जैसे कि यह on why पर set square रखेंगे अब यहाँ set square रख्ते है हमने यहाँ कर कंदये है एक whee इस तरह ओ सेट square कहते है जाप हाटा जिया करेंगे आण सब्सक्राइब सक्रहा हमने यहाँ और डिल्लाइन ऑलिक करते हूँ अब P Q जो है वो L पर क्या हो जाएगा परपेंडिकूलर हो जाएगी ठीक है यहां से रखेगा तो यहां पर क्या है 90 डिग्री का एंगल है ठीक है तो एकदम इसी तरह से हम आपके स्केल से में लाइन ड्रो करेंगे उसके बाद में सेट स्केर देखो यहां पर दिया गया है पहले क्या किया गया स्केर रखा गया अपने लाइन मेजर कर दी जितना भी आपको लाइन दिया फिर यह जो सेट स्केर है उससे रखकर आप इजी ली इसको कर सकते हैं यह नेक्स देखते हैं नेक्स थोड़ा सा इंट्रस्टिंग ए बटा तो ड्रो परपेंडिकूलर करना है परपेंडिकूलर लाइन ड्रो करनी है तो इसके लिए फर्स स्टेप तो वही है कि सेम हम जितना हमें लैंट दी जाएगी हम उतनी लाइन ड्रो करेंगे और लाइन की बीच में कोई भी एक पॉइंट ले ले लेते हैं यह पॉइंट हमने लिया है इस पॉइंट को पीमान देखते हैं अब आप कमपस को एक थोड़ी सी लैंट उसकी खोले मतला उसको थोड़ा सा उपन करना है एक साइज इसको फिक्स रखना है बार-बार में चेंज नहीं करना है यह बात आपको बता देती हूं कि एक बार जितना आपने खोली है जब तक आप 90 दीज एक देखो इस तरह आप एक सैमि सर्कल खीचीँगा यहां पे आपने जो कमपस है उसका तीके वाला पार राख रखाऊ और यहां पे पैंसिल वाला पार और इस तरह साप घुमा देंगे तो क्या बन जाएगा ये semi circle अब आपको देखो क्या करना है ध्यान से समझो बेटा जितना compass आपने खोला हुआ उसका size वही रखना है उसके size को change नहीं करना अब इसको मान लेते हैं A और B ये दो point जो यहाँ पर आये हैं ये L line पर जो दो point आये हैं उन्हें मान लिया है उसका size इतना आपने open किया था उतना ही रखना है change नहीं करना और फिर finally आप इसको ऐसे मिला देंगे तो जो ये angle बनेगा ये क्या हो जाएगा 90 degree और यहाँ पर आप लिख दीजे क्यों तो जो P क्यो है वो AB पर क्या हो जाएगा perpendicular lines ठीक है ध्यान से हो जाएगा अपर perpendicular line AB with the ruler of the point M आपको क्या करना है ruler की सहायता से क्या करना है यहाँ पर compass का use करना है क्योंकि set square का use हम यहाँ पर करेंगे तो यहाँ पर हम compass का भी use करेंगे तो सीधा इससे करना है बेटा देखो 6 cm लिया आपने यहाँ पर एक line draw कर ले रूलर से एक line draw कर देंगे 6 cm उसमे एक कोई भी point दे लेते हैं M, यहाँ पर हमने point ले लिया M ठीक है यह हमने point ले लिया M, अब आप compass को खोलें थोड़ा सा size और इस तरह से एक क्या करेंगे semi circle यहाँ पर बनाएंगे, ठीक है इस तरह से हमने semi circle बना दिया, अब इसको हम नाम दे दे देते है semi circle को नाम देते है AB, हमने इनको क्या नाम दे दिया, line, perpendicular draw, a perpendicular line AB with the ruler throat, the point M, ठीक है, अब देखो, अब क्या करना है आपको यहां से एक cut लगाना है, पहले B से M इस तरह कट लगाएंगे, फिर A से इस तरह कट लगाएंगे, उतना ही size होना चाहिए, यह compass का, और इस तरह से एक line draw कर देंगे, ठीक है, तो यह क्या हो जाएगा, AB पर M पोइंट से क्या हो जाएगा, पर perpendicular line यहां पर बन जाएगी, ठीक है student, थोड़ा ध्यान से, थोड़ा सा अच्छे से आप करेंगे, तो आपको easily समझ में आ जाएगा, अब हम करते है, next question, देखो, next question में क्या कहा गया, 8 cm के line लेनी, यहाँ पर हमने 8 cm के line लेली, 0 से लेके 8 तक scale से line ले ले लेगे, उसके बाद इसके कहीं पर भी S point, हमने यह डाल दिया, यहाँ पर यह क्या है, S point, ठीक है, अब क्या करना है, draw a perpendicular throat CD, throat point S by ruler at set square, अब आपको क्या करना है, यहाँ पर set square रखना है, अब यहाँ पर क्या करना है, set square रखना है, और यहाँ पर यह सीरी हमने line लगा दी, यह कोंसे line है, सीडी सीडी पर हम SP क्या कर देंगे एक perpendicular लगा देंगे यहां से आपने सेट स्क्वेर रखा अब सेट स्क्वेर रखकर आप क्या करेंगे इसके साथ साथ एक line बना देंगे थोड़ी सीधी होनी चाहिए मेरा थोड़ी सा टेड़ा हो गया ठीक है तो यहां पर यह जो हो जाएगा यह 90 दिग्री का एंगल होगा इस तरह से आप पर जो सेट स्क्वेर रखेंगे उस line के ऊपर और एक क्या बना देंगे अपना perpendicular line बना देंगे थोड़ा ध्यान से थोड़ा अच्छे से करेंगे थोड़ी practice करेंगे तो आपको easily समझ में आ जाएगा तो बिटा आज की worksheet complete होती है worksheet complete करके अपने teacher से चेक कराईए और प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और शेर कीजिए